Hello friends, welcome to my channel. आज मैं बना रही हूँ रवा स्टफिंग बॉल्स, तो उसकी रेसिपी मैं शेयर कर रही हूँ आज आप लोग के साथ। तो यहाँ मैंने रवा लिया है एक कटोरी, रवा आप कोई भी ले सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते बनाना। तो यहाँ मैंने कढ़ाई में एक चम्मच के करीब तेल गरम कर लिया है और उस तेल में मैंने हींग डाल दिया एक छोटा चम्मच। तो बस थोड़ा सा हींग को भून लेंगे, ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा सा। और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे एक हरी मिर्च, जिसको कि मैंने कट करके ले लिया है। हरी मिर्च को थोड़ी देर इसमें भुनेंगे हींग के साथ। और इसके बाद मैं ले ली हूँ अदरक, जिसको कि मैं अच्छे से घिस ली थी। तो अदरक को भी इसमें थोड़ी देर भून लेंगे, जिससे कि अदरक का भी कच्चापन अच्छे से निकल जाए। तो यहाँ देखिए उसको भी भून रही हूँ और बस थोड़ी देर अदरक को भी भून लूँगी। और अदरक जब अच्छे से भून के हो जाएगा तो हम यहाँ ले लेंगे कड़ी पत्ता। तीन चार कड़ी पत्ता था, उसको मैंने तोड़ लिया था, पूरा साबुत नहीं डाला मैंने, इसको मैंने तोड़ लिया, छोटे छोटे पीस कर लिए हाथ से ही, उसको भी इसमें मिला दिया मैंने। और अब हम इसमें डाल देंगे, यहाँ देखिए ये भूंज के सब हो चुका है। तो मैंने एक कटोरी रवा लिया था इस कटोरी से, तो हम इसमें डेढ़ कटोरी पानी डालेंगे। एक कटोरी रवा में डेढ़ कटोरी पानी। तो यहाँ पर मैं पानी मिला दे रही हूँ, ये देखिए। और पानी मिलाने के बाद अब इन सबको अच्छे से मिला लेंगे पानी में। और इसके बाद अब हम इसमें मिलाएंगे नमक, नमक भी टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर मैं नमक मिला दी। और ये थोड़े से चिली फ्लेक्स जो मेरे पास थे, ये ऑप्शनल है, आपके पास है तो डालिए, नहीं तो नहीं भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने वो डाल दिया। अब इन सबको मिला के इसको बॉयल होने देंगे। यहाँ देखिए पानी अच्छे से बॉयल हो चुका है। तो अब हम इसमें ये रवा डाल देंगे। रवा डालने के बाद गैस का फ्लेम एकदम कम रखेंगे और रवा और रवा को पानी में अच्छे से मिला लेंगे। यहाँ देखिए बस इस तरह से, जिससे कि अच्छे से पानी रवा अब्जॉर्व कर ले। तो यहाँ पर अच्छे से पका लेंगे। यहाँ पर देखिए हो चुका, पानी भी एकदम सूख चुका है, रवा भी पक गया है। तो बस अब हम इसको प्लेट में निकाल कर ठंडा कर लेंगे। यहाँ देखिए मैंने प्लेट में निकाल लिया है। प्लेट प्लेट में मैंने थोड़ा सा घी लगा के रखा था। और इसको ज़्यादा ठंडा करके नहीं रखना है, बस उतना ही रखना है जितना कि हम इसको जब मले तो हाथ मेरा जलने न लगे। तो यहाँ पर देखिए अब हमको थोड़ा सा ये ठंडा हो चुका है, तो हम इसको पूरा हाथ हथेली से इसको ऐसे ऐसे करके देखिए इसको अच्छे से मलना है, एकदम अच्छा से एक डो तैयार कर लेना है। और रवा को एकदम ठंडा होने नहीं देना था, तो मैंने हल्का हल्का गर्म में इसको अच्छे से मिल के तैयार कर, देखिए बस ऐसा ही चिकना इसका डो बना के तैयार कर लेना है।
तो अब चलिए फटाफट अब हम इसको छोड़ देते हैं और आलू बनाते हैं। इसको ढक के छोड़ देते हैं थोड़ी देर के लिए। और यहाँ पर आलू बनाने के लिए मैंने पैन में थोड़ा सा तेल गरम किया। तेल में बस मैं राई डाली और राई डालने के बाद थोड़ा सा इसमें जीरा भी डाल दी। राई और जीरा जब अच्छे से चटक जाएगा, यहाँ देखिए चटकने लगा है सब, तो थोड़ी देर इसको मिलाने के बाद अब हम इसमें हल्दी डाल देंगे। और ये आलू जो बना रहे हैं, हम आलू जो भून रहे हैं, उसमें मैं कोई भी ज़्यादा मसाला नहीं डालूँगी, बस थोड़ी सी मिर्च पाउडर, नमक और हल्दी, क्योंकि आलू हमें पीला पीला ही दिखाना है, ज़्यादा मतलब मसालेदार नहीं बनाना है। तो देखिए हम इसमें आलू डाल दिए। आलू डालने के बाद थोड़ी देर इसको हमें भूनना है। अभी मैंने सिर्फ इसमें हल्दी पाउडर ही डाला है और वो राई जीरा का फ़ोरन दिया था। अब हम इसमें नमक ऐड कर देंगे, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे और थोड़ी सी इसमें लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, ज़्यादा नहीं, ज़्यादा तीखा नहीं करना है, बस इतना ही डालना है, आधा चम्मच से भी कम। और इन सबको डाल के अच्छे से आलू मिला लेना। यहाँ देखिए आलू भी भून के हो चुका है। तो बस आलू को हम निकाल लेते हैं, उसको ठंडा कर लेते हैं। और जब तक आलू ठंडा हो रहा है, हम यहाँ दाल का चटनी भी तो यहाँ चना दाल की चटनी बनाने की तैयारी कर रही हूँ। तो पैन में मैंने सरसों का तेल गरम किया। मैंने इस कटोरी से दाल को भिगो के रखा था, वो इसमें डाल के थोड़ी देर भून लूँगी। जब दाल अच्छे से भून के हो जाएगा तो हम उसको निकाल लेंगे। निकाल कर यहाँ देखिए दाल अच्छे से भून के हो चुका है। निकाल कर इसको हमें ठंडा करना है। ठंडा करने के बाद बस उसको मिक्सी में डालकर पीस लेना है और उसके बाद इसमें हम दही मिला देंगे। दही भी मिला के एक बार चला देंगे और उसके बाद ये चटनी बन के तैयार है। ऊपर से मैंने तड़का लगा दिया, राई, करी पत्ता और नमक डाल दिया था। बस ये दाल की चटनी बन के तैयार हो गई है। ये मैंने पहले भी आप लोग के साथ शेयर किया है। तो अब चलिए हम बनाते हैं बॉल्स रवा का। तो यहाँ देखिए आटा तो अच्छे से गूंथ के हो चुका था, तो हम उसके छोटे छोटे पेड़े बना ले रहे हैं। यहाँ देखिए पेड़े बना ले रहे हैं अच्छे से और उसको बा उसके बाद अपने दोनों अंगूठों से, हाथ के अंगूठों से उसको एक कटोरी नुमा बना लेंगे प्रेस करके। और यहाँ पर जो मैंने आलू गरम ये भुना था उस वो भी ठंडा हो चुका है, तो उसके भी एक छोटे सा बॉल बना के तैयार कर लेंगे और उसको इसके बीच में डाल देंगे। ये रवा का जो मैंने कटोरी बनाया है उसके बीच में इसको रख देंगे, यहाँ देखिए ऐसे। और बस अब इसको हमें अच्छे से बंद कर देना है। बंद करने के बाद इसको अच्छे से फिर हम रोल कर लेंगे। ये देखिए रोल कर लेंगे ऐसे ही, देखिए बन के तैयार हो गया। तो बस वैसा ही मैं अब सब बना के तैयार कर लेती हूँ फटाफट। बस वही ऐसे कटोरी जैसा बना देना है। आलू का भी छोटा छोटा बॉल्स लेके इसमें डाल के फिर इसके सारे बॉल्स बना के तैयार कर लिया मैंने। यहाँ देखिए सभी तैयार हो चुके हैं। तो अब चलिए अब इसको हम स्टीम देना है। तो मैंने एक नीचे भगोने में पानी रखा है और ऊपर से ये जाली वाले प्लेट रख दिया है। इसमें मैंने ऑयल लगा दिया था और ये जितने भी बॉल्स हैं सारे हम इसमें रख देंगे। यहाँ देखिए अब इसको ढक के रख देंगे। दस मिनट तक इसको हम ऐसे ही रखेंगे। उसके बाद ये जब अच्छे से हो जाएगा तो निकाल लेंगे। यहाँ पर बॉल्स के तड़का के लिए तैयारी कर रही हूँ। यहाँ पर मैंने राई, करी पत्ता, जीरा, हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला, मैंने अच्छे चटक जैसा आप खाना चाहते हैं वो मसाला तैयार कर लीजिए। और उसके बाद सारे बॉल्स को इसमें हम डाल देंगे, जिसको कि अभी हमने स्टीम दिया था। डालने के बाद सबको अलट पलट करके हमें इसको अच्छे से इसमें हमें फ्राई कर लेना है। तो यहाँ देखिए सबको हम अच्छे से अलट पलट करके आराम से, और ये खाने में सच में फ्रेंड्स बहुत अच्छा लगता है, बहुत टेस्टी लगता है। तो यहाँ देखिए अलट पलट करके मैंने सबको कर लिया है। यहाँ देखिए, और बस ज़्यादा टाइम नहीं लगता है इसको करने में क्योंकि ये पका हुआ है। बस आप ऐसे भी खा सकते हैं बिना इसको ऐसे फ्राई किए हुए, वो भी अच्छा लगेगा। यहाँ पर मैंने बस धनिया पत्ती डाल दिया है ऊपर से और अब गैस का फ्लेम मैं बंद कर दूँगी। तो बस ये बन चुका। यहाँ देखिए मैंने प्लेट लगा दिया है और मैं यहाँ कट करके भी दिखा रही हूँ आप लोग को, कट करके रखा है। अंदर से ये देखिए आलू जो था वो भी दिख रहा है, ये देखिए। और ये चटनी है जो मैंने दाल की चटनी बनाई, चने दाल की, इसके साथ खाने के लिए। और ये बहुत अच्छा लगता है फ्रेंड्स, बहुत रवा हेल्दी भी होता है बहुत, और बहुत आसान है बनाना। तो कैसा लगा आप लोग को ज़रूर बताइएगा। तो ये आज का वीडियो आप लोग को अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और शेयर करिएगा। और प्लीज़ फ्रेंड्स वीडियो को पूरा देखिए और शेयर करिए। फिर मिलते हैं कल एक नए वीडियो में, तब तक बाय बाय।